जय हिंद। सरकारी न्यूज़ अपडेट में हम आपका स्वागत करते हैं। जैसा कि हमने पहले वीडियो में बताया था कि आज यानी 16 सितंबर को one rank on one pension के विषय में एक महत्वपूर्ण फैसला आने वाला है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने सुनवाई में सुनवाई करते हुए ये फैसला जो दिया है उसे मेजर जनरल सतबीर सिंह साहब ने अपने अपडेट के अपने ट्विटर के माध्यम से हमें बताया है, जो अपडेट हम आपको पहुंचाने जा रहे हैं। उन्होंने ऐसा लिखा है, ऐसा बताया अपने ट्विटर के माध्यम से कि जो भी प्लानिंग उनकी थी, हमारी प्लानिंग बिल्कुल सही चल रही है, लेकिन अभी काउंसिल का अप्रूवल नहीं आया है। इसके लिए तीन महीने का एक्सटेंशन मांगा गया है या तीन महीने का एक्सटेंशन उन्होंने लिया है सरकार ने। तो अब सोलह दिसंबर 2022 तक आपको वेट करना पड़ेगा। सुनवाई करते समय हमारे जो वकील है लॉयर ने इसका विरोध किया और बोला, उन्होंने कहा कि एक्सटेंशन का जो समय है उसमें आठ प्रतिशत का ब्याज दिया जाए pension भोगियों का, क्योंकि एक्सटेंशन का जो समय लिया गया है वो pension भोगियों के हित में नहीं है, इसलिए उन्हें इतना दिन रुकना पड़ेगा तीन महीने, इसलिए आठ परसेंट का ब्याज उन्हें दिया जाए। लेकिन इस सुनवाई को जो देख रहे थे जज, उन्होंने इसके इनकार कर दिया और उन्होंने बोला कि इस पीरियड का कोई भी ब्याज pension भोगियों को नहीं दिया जाएगा, इसलिए आपको तीन महीने के बाद ही इसका पेमेंट होगा। 16 दिसंबर 2022 तक आप pension भोगियों का जो भी one rank one pension की जो बढ़ोतरी है, एरियर्स है, वो आपको मिलेंगे, लेकिन तीन महीना आपको इंतजार करना पड़ेगा। फैसला सुप्रीम कोर्ट का अभी अभी आया है और मेजर जनरल सतबीर सिंह साहब ने इसे अपने ट्विटर अकाउंट में दिया है और हमने आप तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचा दी है। यही कंक्लूजन है और हमने आपको पहुंचाया। इसके लिए आपको तीन महीने का इंतज़ार करना पड़ेगा। तीन महीने के बाद आपकी पेमेंट कर दी जाएगी, लेकिन कोई भी इस तीन महीनों के बीच कोई भी आपको ब्याज नहीं मिलेगा।